असलाम उलेकुम, क्लास नाइन, एक्सरसाइस 2.2, क्वेस्चन नमबर 3, गिव दे नेम आफ प्रापर्टी यूज्ट इन दे फॉल्विंग, इसका पॉर्ट नमबर 1 है, अंडरूट 42 प्लस 0 इस इकुल तो 42, यह कौन सी प्रापर्टी है, एडिटिव आइडेंटिटी, के वो दुबारा वही अंसर दे, यह देखें, 24 को, अंडरूट 24 को 0 के साथ प्लस किया, तो वही दुबारा अंसर आगया, तो और दिरम्या में प्लस का साइन भी है, तो यह अडिटिव आइडेंटिटी है, माइनस 2 ओवर 3, इन्टू 5 प्लस 7 ओवर 2, इस इकुल तो, माइ तो माइनस 2 बाइ 3, 5 के साथ मल्टिप्लाइ हो रहा है, और प्लस के बाद, फिर माइनस 2 बाइ 3, और 7 ओवर 2, इसके साथ भी मल्टिप्लाइ हो रहा है, तो इसका क्या मतलब है, कि यह डिस्ट्रिब्यूटिव प्रपर्टी है, अब 3 पार्ट में है, प्लस, फिर माइनस का पर 500ग इसका आमचान है एक तो और दूसरा ये जो है पाई उसका इंवर्स आड़ीटीव इनवर्स माईनेस पाई है तो इसे साथ जाहेर होता है कि ये video प्रावर्टी अन्दरोong टरी coloured एवback is तरह कईंपर आंड़रूट एकस और एकस दोनों को को करें एकस का स्केर under root cancel x आ जाएगा तो यहां पर भी वही बात है under root 3 को अगर under root 3 के साथ multiply करें 3 का square फिर under root square के साथ cancel तो 3 आ जाएगा closer property with respect x minus 5 over 8 into minus 8 over 5 is equal to 1 यह देखें 8 को अगर 8 के साथ multiply करें cut जाएगा ना यह 5 5 के साथ cancel minus minus के साथ plus तो इसके equal आ जाता है वन इसका मतलब है कि यह multiplicative inverse है multiplicative inverse में वैसे भी उसके उसका उल्टी लेना होता है जिस तरह यहां पर 7 positive था पहले शुरू में 7 positive था हमने उसको उसी से divide करवा दिया तो उसका answer भी 1 आ गया यहां पर भी वही बात है multiplicative inverse property है यह यहां पर हमारा आज के लैक्टर होता है खत्म अगर आप मेरे चैनल पर न्यू है तो चैनल को subscribe कर दें वीडियो को like करें अपने दोस्तों के साथ share करें मिलते है नेक्स टूडियो में तब तक के लिए अलाफ़ीज